नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Bound To Education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। आज हम लोग JSSC most important jharkhand GK के क्वेश्चंस को देखेंगे, जो कि जेएसएससी से संबंधित तमाम परीक्षाओं के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज के इस सेशन में जितने भी क्वेश्चंस को इंक्लूड किए गए हैं सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में किसी न किसी प्रकार के जेएसएससी के एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। तो आज का ये वीडियो बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाला है। जेएसएससी से संबंधित किसी भी प्रकार की आप परीक्षा का तैयारी करते हो तो आज का ये वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। और एक बात आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि कुछ-कुछ स्टूडेंट्स का मेरे पास मैसेज आया था कि बड़े-बड़े जो यूट्यूब चैनल है, आप जानते ही होंगे, उनका नाम मैं नहीं लूँगा, समथिंग फाइटर, वॉरियर, ये सब कुछ-कुछ चैनल हैं, उसमें एक प्रकार का स्कैम चल रहा है। एक वीडियो प्रोवाइड करते हैं, उसके बाद कहते हैं कि आप हमारा सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, 25 दिन में कोर्स कंप्लीट करा देंगे, एक महीना में कंप्लीट करा देंगे। तो उनसे बच के रहिए, क्योंकि वे पुराने वीडियोस को अपलोड कर रहे हैं और उससे पैसा छाप रहे हैं। ठीक है, कोई भी यूट्यूब चैनल आपको घोल के नहीं पिला सकता है, आपको स्वयं से प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। अधिक से अधिक प्रैक्टिस सेट लगाने का प्रयास करें। मैं भी इसी प्रकार एक बड़ा चैनल में पहले पढ़ाता था, लेकिन यही सब कारणों से मैंने चैनल छोड़ दिया और अपना चैनल ये स्टार्ट किया है। तो हम लोग के चैनल में जो भी वीडियोस आ रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, सभी वीडियोस को फॉलो करें और सिलेक्टेड क्वेश्चन से और इन्हीं से संबंधित आपके परीक्षा में क्वेश्चंस अवश्य ही रहेंगे। इन्हीं सब बातों के साथ आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। आज का पहला क्वेश्चन है, झारखंड पार्टी 1950 के संस्थापक कौन थे? जयपाल सिंह, थियोडोर सुरीन, कार्तिक उरांव या फिर लास्ट ऑप्शन है बी और सी दोनों। मैं आपको पाँच सेकंड का टाइम दे रहा हूं, खुद से आंसर देने का प्रयास करेंगे, उसके बाद मैं इस क्वेश्चन का आंसर बता दूंगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जयपाल सिंह मुंडा। ठीक है, वास्तव में आप अगर देखेंगे तो झारखंड पार्टी का जो गठन किया गया था ये 5 मार्च, झारखंड पार्टी का गठन किया गया था 5 मार्च, याद रखेंगे डेट 5 मार्च, आपको डेट याद रखना होगा, 5 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को इसका संस्थापक जयपाल सिंह मुंडा के द्वारा झारखंड पार्टी का स्थापना किया गया था 5 मार्च उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को, इसको याद रखेंगे। और ये जो पार्टी का गठन किया गया था ये भारत की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी के रूप में हम लोग इसे जानते हैं, जो कि एक अलग झारखंड राज्य की मांग के साथ ही आगे बढ़ा था। जयपाल सिंह मुंडा को छोटा नागपुर के सभी आदिवासी मारांग गोमके के नाम से जानते हैं। इनका नाम भी याद रखेंगे, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, इनको मारांग गोमके के नाम से भी जाना जाता है, जो कि छोटा नागपुर के सभी आदिवासियों के द्वारा दिया गया नाम है। ठीक है, मारांग गोमके इनका नाम याद रखेंगे। ठीक है, जयपाल सिंह मुंडा जो थे इन्होंने 1940 में जब कांग्रेस का अधिवेशन झारखंड में हुआ था रामगढ़ में, तो सुभाष चंद्र बोस से अलग झारखंड की मांग की थी और उनको इस बारे में बताया था। तो इन सब जानकारियों को याद रखेंगे, हो सकता है किसी ना किसी प्रकार से फिर से क्वेश्चन पूछा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, बारह हजारी और तेरह हजारी किस जनजाति का अंतर्विवाह समूह है? पहाड़िया, चेरो, माहली या फिर लास्ट ऑप्शन है गोंड जनजाति। क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर सभी कोई देने का प्रयास करेंगे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चेरो जनजाति। बारह हजारी और तेरह हजारी किस जनजाति का अंतर्विवाह समूह है? ये चेरो जनजाति का अंतर्विवाह समूह है। और चेरो जनजाति से संबंधित याद रखेंगे, चेरो जनजाति का जो शासन व्यवस्था था और वहाँ का जो शासन व्यवस्था था उसमें गांव तथा अंचल स्तर के पंचायत का जो प्रधान हुआ करता था उसे हम लोग मुखिया कहते थे। ठीक है, इससे बहुत अधिक क्वेश्चन बनता है। जो गांव तथा अंचल स्तर के पंचायत का प्रधान होता था उसे हम लोग मुखिया कहते हैं। ठीक है, मुखिया। उसके बाद जिला स्तर के पंचायत का जो प्रधान हुआ करता है उसको इसका नाम याद रखेंगे मुखिया, गांव स्तर का पंचायत का प्रधान हुआ करता था। ठीक है, उसके बाद अंचल, माफ कीजिएगा, जिला स्तर के पंचायत का प्रधान को हम लोग सभापति कहते हैं। ठीक है, सभापति कहते हैं, इसे आप याद रखेंगे। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चेरो जनजाति से संबंधित। चेरो विद्रोह आप सभी को पता ही होगा, 1770 से लेकर के अठारह सौ, सत्रह सौ सत्तर से लेकर के चेरो विद्रोह हुआ था, 1770 से 1818 के बीच में हुआ था। ये भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन में पूछा गया था और प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने इसके बारे में चर्चा भी की थी। ठीक है, चेरो जो आंदोलन था इसे किसके द्वारा शुरू किया गया था? चित्रजीत राय और दीवान उनके थे एक जयनाथ सिंह, उनके द्वारा ये विद्रोह शुरू किया गया था। तो चेरो जनजाति से संबंधित इन सभी जानकारियों को याद रखेंगे।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, दक्षिणी पश्चिमी सीमांत एजेंसी का प्रथम एजीजी किसे नियुक्त किया गया था? Thomas Munro, James Taylor, Wilkins या फिर Alex Duncan. Question number three का करेक्ट आंसर सभी को ही देने का प्रयास करेंगे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विल्किंस। दक्षिण पश्चिमी सीमांत एजेंसी जिसको साउथ वेस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी कहा जाता है, ठीक है, इसका शॉर्ट नाम भी याद रखेंगे S W S W F A, ठीक है, साउथ वेस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी इसे कहा जाता है। इसके स्थापना के बारे में हम लोगों ने कहा था कि 1834 में इसका स्थापना किया गया था, 1834, ये भी डेट याद रखेंगे। तो south western frontier agency S W F A, जिसे दक्षिण पश्चिमी सीमांत एजेंसी के नाम से हम लोग जानते हैं, उनके पहले एजीजी किसे नियुक्त किया गया था? विल्किंसन, याद रखेंगे, प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर है, संथाली लिपि ओलचिकी के आविष्कारक कौन है? रामनाथ मुर्मू, रघुनाथ मुर्मू, रामप्रसाद मुर्मू, राम राम प्रकाश मुर्मू। क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर देंगे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रघुनाथ मुर्मू। संथाली लिपि ओलचिकी के आविष्कारक कौन है? रघुनाथ मुर्मू, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, झारखंड के किस स्थल से प्रागैतिहासिक काल के दुर्लभ चित्र एवं प्राकृतिक गुफाएं प्राप्त हुई हैं? जगतपुर, शंकरनगर, दाऊदनगर या फिर भावनाथपुर। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी भावनाथपुर। भावनाथपुर किस जिले में स्थित है? झारखंड राज्य के गढ़वा जिले में स्थित है, इसे आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म के किस शास्त्र को वेद में सम्मिलित किया जाता है? जातक कथा, आगम शास्त्र, महानिषीद या फिर लास्ट ऑप्शन है बी और सी दोनों। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आगम शास्त्र। जैन धर्म के आगम शास्त्र को वेद में सम्मिलित किया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी आगम शास्त्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, चेरो विद्रोह के किस नेता को फांसी दे दी गई थी? अर्जुन सिंह, कुणाल सिंह, देव प्रताप सिंह या फिर लास्ट ऑप्शन है भूषण सिंह।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भूषण सिंह। चेरो विद्रोह से संबंधित अभी हम लोगों ने बात किया, चेरो विद्रोह कब हुआ था? सत्रह सौ सत्रह सौ सत्तर से लेकर के, इसका डेट याद रखेंगे, बहुत दफ़ा पूछा गया है, 1770 से लेकर के 1818 के बीच में चेरो विद्रोह हुआ था। चेरो विद्रोह वास्तव में दो चरणों में हुआ था। पहला चरण जो हुआ था 1770 से लेकर के, पहला चरण 1779 के बीच में हुआ था, और दूसरा चरण जो हुआ था ये सेवनटीन, सेवनटीन दूसरा चरण हुआ था सेवनटीन, माफ कीजिएगा सेवनटीन, इसमें एट हंड्रेड से 800 से लेकर के 1818 के बीच में दूसरा चरण हुआ था, ठीक है। 1799, थोड़ा सा कर लीजिएगा इसको सुधार। पहला चरण हुआ था 1799 तक और दूसरा चरण हुआ था 1800 से लेकर के 1818 के बीच में। पहला चरण जो हुआ था ये अंग्रेजों के विरुद्ध, दोनों ही वैसे अंग्रेजों के विरुद्ध ही हुआ था। तो पहला चरण का जो शुरुआत हुआ था ये चित्रजीत राय और उनके एक दीवान हुआ करते थे जयनाथ सिंह, उनके द्वारा शुरू किया गया था। पहला चरण का कारण था कि अंग्रेजों ने उस टाइम गोपाल राय को राजगद्दी पर बैठाया था पलामू के, इसीलिए चित्रजीत राय और दीवान थे जयनाथ सिंह, उनके द्वारा चेरो विद्रोह शुरू किया गया था, ठीक है। चित्रजीत राय उस समय पलामू के चेरो शासक थे, चेरो राजा थे, उनके द्वारा ये शुरू किया गया था। पुनः जो दूसरा चरण शुरू होता है वो भूषण सिंह के द्वारा शुरू होता है और ये 1800 ईस्वी में दूसरा चरण शुरू होता है और इसी दूसरा चरण के प्रमुख नेता भूषण सिंह को फांसी दे दी गई थी, ठीक है। तो वही क्वेश्चन था हम लोग का, चेरो विद्रोह के किस नेता को फांसी दे दी गई थी, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा भूषण सिंह, जिन्होंने, जिनके नेतृत्व में चेरो विद्रोह का दूसरा चरण शुरू हुआ था 1800 ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8, देश में अनुसूचित जाति की जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का स्थान क्या है? 12वां स्थान है, 13वां स्थान है, 14वां स्थान है या फिर लास्ट ऑप्शन है 15वां स्थान है। क्वेश्चन नंबर 8 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 14वां स्थान। देश में अनुसूचित जाति की जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का कौन सा स्थान है? 14वां स्थान है। अगर आपका क्वेश्चन में आता है कि कितना प्रतिशत है पूरा देश का, 2.72% झारखंड में निवास करते हैं जनसंख्या 2011 के जनगणना के अनुसार, इसे भी याद रखेंगे। और झारखंड की कुल जनसंख्या क्या है इसे मैंने कितना बार बता चुका है मुझे भी याद नहीं है। तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस, ठीक है। 2011 के जनगणना के अनुसार झारखंड की जनसंख्या कितनी है? तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस। पूरे देश के कंपैरिजन में 2.72% झारखंड की जनसंख्या है और ये चौदहवां स्थान में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्वतंत्रता सेनानी ने 1955 ईस्वी में पहली बार झारखंड राज्य के लिए राष्ट्रपति के पास ज्ञापन सौंपा था? रामनारायण सिंह, विनोदानंद झा, ऑप्शन सी है सरस्वती देवी, लास्ट ऑप्शन है कार्तिक उरांव। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देने का प्रयास करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रामनारायण सिंह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। किस स्वतंत्रता सेनानी ने 1955 ईस्वी में पहली बार झारखंड राज्य के लिए राष्ट्रपति के पास ज्ञापन सौंपा था? Option A Ramnarayan Singh. Question number ten है, किस राजा के समय में इचाक रामगढ़ राज्य की राजधानी बनी? राम सिंह, तेज सिंह, कुणाल सिंह या फिर लास्ट ऑप्शन है भूषण सिंह। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तेज सिंह। आज के इस वीडियो का हम लोगों ने 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चन के आंसर देख लिए हैं और उनके बारे में सारे डिटेल के बारे में जान चुका है। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को नहीं लाइक किया है तो इसे ज़रूर लाइक कर दे और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, कंपनी सरकार के विरुद्ध सर्वप्रथम किस वर्ष भूमिज विद्रोह हुआ था? 1769, 1760, 1761 या फिर लास्ट ऑप्शन है 1762। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा सबसे प्रथम बार भूमिज विद्रोह हुआ था 1769। भूमिज विद्रोह से अच्छा है इसे हम लोग चुआड़ विद्रोह कहेंगे, ठीक है। चुआड़ विद्रोह, चुआड़ विद्रोह इसलिए कहा जाता है, चुआड़ विद्रोह हम लोग इसलिए इसे कहते हैं क्योंकि मुगल काल के समय जो भी यहाँ के जंगल महल के भूमिक थे उनको अंग्रेज क्या करते थे, चुआड़ कहा करते थे, ठीक है। इसीलिए जो विद्रोह स्टार्ट हुआ था 1789 को, उसे हम लोग चुआड़ विद्रोह के नाम से जानते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा 1769 ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। झारखंड से निष्कासन के, माफ कीजिएगा, बंगाल से निष्कासन के बाद मौलाना आज़ाद 1916 से लेकर के 1920 तक कहाँ रहे थे? रामगढ़ में, बोकारो में, रांची में या फिर धनबाद में?
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी रांची में। बंगाल से निष्कासन के बाद मौलाना आज़ाद 1916 ईस्वी से लेकर के 1920 ईस्वी तक कहाँ रहे थे? ऑप्शन सी रांची में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद 1968 ईस्वी की स्थापना किसने की? जयपाल सिंह, कार्तिक उरांव, सूरज मंडल या फिर लास्ट ऑप्शन है थियोडोर सुरिन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट आंसर देंगे। अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद जिसका गठन 1968 में किया गया था, इसका गठन किया गया था कार्तिक उरांव के द्वारा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। हम लोगों ने थर्टीन क्वेश्चन का आंसर देख चुका है। आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से कहूँगा कि वीडियो को ज़रूर लाइक कर दे। आप लाइक नहीं किया करते हैं, अगर आप लाइक नहीं करेंगे तो हमें भी मोटिवेशन नहीं रहेगा। अगर लाइक करेंगे तो बेस्ट से बेस्ट हम लोग देने का प्रयास करेंगे और आपके लिए अच्छे से अच्छे क्वालिटी का वीडियो लाएंगे और जो भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे उनके आधार पर क्वेश्चन सेट बनाएंगे ताकि सेम टू सेम वही क्वेश्चन आपको एग्जाम हॉल में देखने को मिले। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। छोटा नागपुर उन्नति समाज ने किस पत्रिका का प्रकाशन किया गया था किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आदिवासी, झारखंड, बहिष्कृत या फिर एकती एकता। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर देंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए आदिवासी। बहुत बार जेएसएससी के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है, छोटा नागपुर उन्नति समाज ने किस पत्रिका का प्रकाशन किया था? आदिवासी पत्रिका याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, अंग्रेजों द्वारा तिलका मांझी को किस वर्ष फांसी दे दी गई थी? 1783, 1782, 1784 और 1785। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी 1785। ऐसा कोई एग्जाम नहीं होगा जिसमें तिलका मांझी से संबंधित क्वेश्चन ना आता हो। तो इस क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक आप देख लीजिएगा कि तिलका मांझी को फांसी कब दिया गया था, 1785 को। तिलका मांझी का संबंध आप सभी को पता होगा किस आंदोलन से है। तिलका मांझी का संबंध तिलका आंदोलन से है। तिलका आंदोलन कब हुआ था? 1783 से लेकर के, याद रखेंगे डेट, 1783 से लेकर के 85 के बीच में, 1785 के बीच में ये आंदोलन हुआ था। तिलका मांझी को क्या कहा जाता था? तिलका मांझी को याद रखेंगे जबरा पहाड़िया कहा जाता था। ठीक है, बहुत बार ये क्वेश्चन आ चुका है, तिलका मांझी का नाम याद रखेंगे जबरा पहाड़िया। ठीक है, डायरेक्टली ये क्वेश्चन आता है कि जबरा पहाड़िया के नाम से किसे जाना जाता है, तो वो तिलका मांझी के, तिलका मांझी को जाना जाता है जबरा पहाड़िया, ठीक है। और एक चीज़ याद रखेंगे, 1784, 1785 में इसको फांसी दे दिया गया था और इसका मुख्य कारण क्या था, 1784 में इन्होंने क्या किया था, क्लीवलैंड की हत्या कर दी थी, ठीक है। क्लीवलैंड, इनका नाम याद रखेंगे, क्लीवलैंड इनकी हत्या कर दी थी, जिसके कारण 1785 में इनको फांसी दे दी गई, ठीक है। क्लीवलैंड बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। क्लीवलैंड की हत्या कर दी थी। इनकी जो हत्या की थी ये किस प्रकार इन्होंने हत्या किया था, क्लीवलैंड की हत्या इन्होंने तीर मारकर कर दिया था, जिसके कारण इनको गिरफ्तार कर लिया गया और 1785 में इनको फांसी पर चढ़ा दिया गया। तो तिलका मांझी से संबंधित इतने जानकारी को याद रखेंगे, बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर 16 है, असहयोग आंदोलन में गोल्डन लीग नामक संस्था की स्थापना कहाँ की गई थी? गुमला, गढ़वा, देवघर या फिर आखिरी ऑप्शन है दुमका। क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी देवघर। देवघर में असहयोग आंदोलन के दौरान गोल्डन लीग नामक संस्था की स्थापना की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित क्वेश्चन है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा देवघर। क्वेश्चन नंबर 17 है, किस त्योहार में 9 दिन उपवास के बाद 10वें दिन उपासक जलते कोयले पर नंगे पांव चलते हैं? मांडा, दसम, सरहुल या फिर बसेरा। क्वेश्चन नंबर 17 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मांडा। मांडा एक ऐसा त्योहार है जिसमें व्रती 9 दिन तक उपवास करते हैं और 10वें दिन क्या करते हैं, नंगे पैर से जलते हुए कोयले पर पार होते हैं। जलते हुए कोयले या फिर जो लकड़ी को जला करके आंगरा बचता है उस आंगरे के ऊपर चला जाता है। तो ये बहुत ही फेमस यहाँ का त्योहार है, याद रखेंगे मंडा। क्वेश्चन नंबर 18 है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान गिरफ्तार स्वतंत्रता सेनानी मोपना माझी को केतन महतो की मोपना माझी और केतन महतो की मौत कहाँ हुई थी? रांची जेल में, हजारीबाग जेल में, ऑप्शन सी है पटना जेल में या फिर लास्ट ऑप्शन है भागलपुर जेल। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर 8 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पटना जेल। ठीक है, आपने तिलका मांझी के फांसी के बारे में पढ़ा, बिरसा मुंडा किस जेल में आ, उनका मृत्यु हुआ था, इन सब छोटे-छोटे क्वेश्चन को आप सभी को पता होगा, परंतु इस प्रकार के क्वेश्चन भी बहुत अधिक बनते हैं, तो याद रखेंगे। मोपना मांझी और केतन महतो, इनका मौत कहाँ हुआ था? पटना जेल में हुआ था। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर 19 है, जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड में कौन सी जनजाति सर्वाधिक है? मुंडा, संथाल, उरांव या फिर गोंड जनजाति। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी संथाल जनजाति। जनसंख्या की दृष्टि से अगर झारखंड में आप देखेंगे तो कौन सी जनजाति सबसे अधिक है, वो संथाल जनजाति होगा। और एक चीज़ आप सभी याद रखेंगे, झारखंड की सबसे पुरानी या फिर सबसे प्राचीन जनजाति किसे माना जाता है? असुर जनजाति को सबसे प्राचीन जनजाति माना जाता है। ठीक है, सबसे प्राचीन आदिम जनजाति माना जाता है किसको? असुर जनजाति को। तो इस चीज़ को याद रखेंगे। साथ ही कुछ कुछ जनजाति के नाम याद रखेंगे, जैसे कि खड़िया, बिरहोर, इन सभी जनजातियों को भी प्राचीन जनजाति माना जाता है। लेकिन अगर आपका क्वेश्चन में आता है झारखंड का सबसे पुराना आदिम जनजाति कौन सा है, तो असुर जनजाति याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 क्या था? झारखंड में कौन सी जनजाति सर्वाधिक है जनसंख्या की दृष्टि से? याद रखेंगे ऑप्शन बी संथाल जनजाति। क्वेश्चन नंबर 20 है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण किया गया है? अनुच्छेद 324, अनुच्छेद 326, अनुच्छेद 328 या फिर लास्ट ऑप्शन है अनुच्छेद 330। क्वेश्चन नंबर 20 का करेक्ट आंसर देंगे। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अनुच्छेद 330। ठीक है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा में अनुसूचित जनजाति एवं अनुसूचित जाति के लिए स्थान का आरक्षण किया गया है? अनुच्छेद 330 बहुत इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है। इस क्वेश्चन का आंसर याद रखेंगे ऑप्शन डी अनुच्छेद 330। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के इस वीडियो में मैंने आप सभी को 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट और MOST REPEATED QUESTION को करवाया है। जितने भी क्वेश्चंस थे वे सारे क्वेश्चन जेएसएससी के विभिन्न प्रकार के परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चंस थे। इन 30 क्वेश्चंस में, माफ़ कीजिएगा, इन 30 माफ़ कीजिएगा, इन 20 क्वेश्चंस में 20 क्वेश्चंस हम लोगों ने किया। इन 20 क्वेश्चंस में आप बता दीजिएगा कि 20 क्वेश्चंस में आपका कितना क्वेश्चन करेक्ट हुआ। ठीक है, कमेंट करके आप नीचे बता दीजिएगा और उस हिसाब से आपका पता चलेगा कि आपका तैयारी किस प्रकार है। अगर आपने 15 प्लस क्वेश्चन का आंसर सही दिया है तो सोच करके चलिए आपका तैयारी ठीक ठाक है। अगर 15 से नीचे क्वेश्चन का आंसर आपको आता होगा तो सोच करके चलिए आपका जो तैयारी है थोड़ा सा कम है और आपको बहुत अधिक पढ़ने की आवश्यकता है, अभी समय भी कम है, तो अपना तैयारी में लग जाइए। अभी तक अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे ज़रूर लाइक कर दे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। जनजातीय लैंग्वेज से संबंधित क्लासेस भी हम लोग के चल रहे हैं, मुख्य रूप से पंचपरगनिया की क्लासेस चलते हैं, तो उनको ज़रूर देखा करें और अन्य जितने भी वीडियोस आते हैं उनको भी ज़रूर देखा करें। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग करवाते हैं जो कि आपके परीक्षा में अवश्य ही पूछे जाएंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। धन्यवाद।